आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं liver function test के बारे में। हम जानेंगे कि liver function test क्या होता है और इसकी report को हम कैसे देखते हैं और ये टेस्ट हमें कब कराना चाहिए और यदि इसमें कोई एंजाइम बढ़ जाता है या फिर कम हो जाता है तो उसका मतलब क्या होता है। तो यहाँ पे हम आपको बहुत ही सरल भाषा में समझाने वाले हैं। तो पहले हम जान लेते हैं कि liver function test से या फिर LFT टेस्ट के द्वारा हम कौन कौन सी बीमारी का पता लगा सकते हैं। तो इससे हम जॉन्डिस, जिसे कि हम पीलिया भी कहते हैं, viral hepatitis A B C D E, cirrhosis या फिर लीवर फेल्योर, एनलार्ज लीवर यानी कि लीवर का साइज का बढ़ जाना, hepatic encephalopathy, ascites fluid in belly यानी कि पेट में पानी भर जाना ड्यू टू लीवर डिसीज, और ट्यूमर्स या फिर कैंसर, कैंसर ऑफ लीवर। तो इन सभी चीज़ों का हम LFT के द्वारा पता लगा सकते हैं। तो हम इसी के बारे में बात करने वाले हैं। तो देखिए, liver function test में आपको तीन चीज़ें देखने को मिलती हैं। तो यहाँ पे क्या क्या होता है, एक तो होता है इसमें इंटीग्रिटी ऑफ लीवर सेल्स, यानी कि जो लीवर की सेल्स होती हैं आपको उसका अमाउंट देखना होता है। इसमें आते हैं AST and ALT। इसके अलावा यहाँ पे कुछ चीज़ें होती है जो कि लीवर के द्वारा एक्सक्रीट होती है, तो उसमें है Bilirubin, ALP and GGT। तो आपको इन तीनों को भी देखना होता है। और कुछ चीज़ें जो कि लीवर में बनती हैं जैसे कि एल्बुमिन एंड प्रोथ्रोम्बिन, तो आपको इनको भी देखना होता है। अब हम इन सभी के बारे में बारी बारी से बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे है AST, इसकी फुल फॉर्म होती है एस्पार्टेट अमाइनो ट्रांसफेरेज। तो देखिए, हमारे लीवर के अलावा कई सारे ऑर्गन में पाया जाता है, जैसे कि हमारे लीवर में, हार्ट में, मसल्स में, इंटेस्टाइन में एंड आरबीसी में। इसलिए ये लीवर के लिए स्पेसिफिक नहीं है। लेकिन यदि हमारे लीवर में कोई डिसीज़ होती है तो इसका लेवल बढ़ जाता है। और यदि मायोकार्डियल इन्फार्क्शन यानी कि एमआई के अटैक में भी इसका जो लेवल होता है वो बढ़ जाता है, और कोई मसल डिसीज़ होती है तो उसमें भी ये बढ़ जाता है। तो यदि आप LFT कराते हैं और आपको ये बढ़ा हुआ मिलता है तो आपको मानना चाहिए कि आपके लीवर में कोई डिसीज़ हो चुकी है। इसके बाद यहाँ पर ALT, इसकी फुल फॉर्म होती है एलेनिन अमाइनो ट्रांसफेरेज, और इसकी खास बात यह होती है कि ये हमारे केवल लीवर की सेल्स में ही पाया जाता है, इसलिए लीवर के लिए स्पेसिफिक होता है। और ये किसी भी लीवर डिसीज़ में बढ़ जाता है, यानी कि इसका अमाउंट बढ़ जाता है। और वीडियो के लास्ट में हम एक report भी देखेंगे जिसमें हम आपको इसका लेवल दिखाएंगे कि कितना होता है। Then यहाँ पर एंजाइम है ALP, इसकी फुल फॉर्म होती है अल्कलाइन फॉस्फेटेज। देखिए, ये हमारे लीवर के अलावा हमारी बोन्स यानी कि हमारी हड्डियों में, प्लेसेंटा में, किडनीज में एंड इंटेस्टाइन में पाया जाता है, इसलिए ये भी लीवर के लिए स्पेसिफिक एंजाइम नहीं होता है। और जब हमारे लीवर में या हमारे बॉडी में Bilirubin का लेवल बढ़ जाता है तो साथ में इसका लेवल भी बढ़ जाता है, यानी कि आपको report में इसका लेवल भी बढ़ा हुआ देखने को मिलेगा। अब हम जान लेते हैं कि इसका नॉर्मल लेवल कितना होता है। तो यहाँ पे दिया हुआ है एक अडल्ट में या फिर एक वयस्क में इसका नॉर्मल वैल्यू 30 से 120 होती है, जबकि बच्चों में इसकी वैल्यू 360 तक हो सकती है। तो ये भी आपको पता होना चाहिए। Then यहाँ पर है GGT, इसकी फुल फॉर्म होती है गामा ग्लूटामाइल ट्रांसफरेज। देखिए, इसकी खास बात ये होती है कि ये हमारी केवल लीवर की सेल्स में और हमारे बिलियरी एपिथेलियल सेल्स में पाया जाता है, यानी कि ये लीवर के लिए एक स्पेसिफिक टेस्ट होता है। और यदि कोई लंबे समय से अल्कोहल लेता है या शराब लेता है तो उसका ये लेवल बढ़ा हुआ देखने को मिलता है। और यहाँ पर इसकी नॉर्मल वैल्यू दी हुई है, इसकी नॉर्मल वैल्यू 6 से 19 तक हो सकती है।
अब हम बात कर लेते हैं Bilirubin के बारे में। तो पहले हम जान लेते हैं कि हमारी बॉडी में Bilirubin कैसे बनता है, क्योंकि ये भी जानना आपको ज़रूरी है। तो आप जानते हैं कि हमारे ब्लड में हीमोग्लोबिन पाया जाता है, जो कि हमारे स्प्लिन या फिर हमारे तिल्ली में जाकर हीम और ग्लोबिन में टूट जाता है। इसमें से जो इसका ग्लोबिन पार्ट होता है वो प्रोटीन का बना होता है और ये प्रोटीन हमारे प्लाज्मा में स्टोर हो जाता है, जो कि आगे चलकर काम आता है। इसके अलावा जो हीम पार्ट होता है, इसमें दो चीज़ें होती हैं, ये Bilirubin और आयरन का बना होता है। इसमें से इसका आयरन पार्ट हमारे प्लाज्मा में स्टोर हो जाता है, जो कि आगे चलकर काम आता है, जबकि जो Bilirubin होता है ये एक वेस्ट मटेरियल है, इसे हमारी बॉडी से बाहर निकालना ज़रूरी है। इसलिए ये हमारे प्लाज्मा में हमारे एल्बुमिन के साथ जुड़कर लीवर में चला जाता है और लीवर में इसका कंजुगेशन होता है और उसके बाद ये हमारे यूरिन के थ्रू और हमारे स्टूल के थ्रू हमारी बॉडी से बाहर निकल जाता है। तो देखिए, हमारे ब्लड में दो तरह का Bilirubin पाया जाता है। एक होता है डायरेक्ट Bilirubin, ये कंजुगेटेड होता है, यानी कि ये वाटर सोल्यूबल, पानी में घुलने वाला होता है। इसकी वैल्यू हमारी बॉडी में या हमारे ब्लड में 0.0 से 0.2 mg प्रति डीएल हो सकती है। दूसरा होता है इनडायरेक्ट Bilirubin, तो ये होता है अनकंजुगेटेड, यानी कि पानी में ये नहीं घुलता है और इसकी वैल्यू 0.2 से 0.8 mg प्रति डीएल हो सकती है। तो इस तरह से देखा जाए तो टोटल वैल्यू होती है, टोटल Bilirubin होता है डी प्लस I D, यानी कि 0.2 से 1.0 mg प्रति डीएल हो सकती है। तो ये नॉर्मल वैल्यू है, इतनी वैल्यू आपकी बॉडी में या आपके ब्लड में होनी चाहिए। और देखिए, जैसे कि आपने देखा है, जो अनकंजुगेटेड Bilirubin होता है ये वाटर इनसोल्युबल होता है, यानी कि पानी में नहीं घुलता है, इसलिए हमारी किडनी के थ्रू फिल्टर नहीं होता है, यानी कि हमारे यूरिन में नहीं आता है। जबकि कंजुगेटेड जो Bilirubin होता है ये हमारे यूरिन में पास होता है, यानी कि हमारे यूरिन में देखने को मिलता है। और देखिए, जब हमारा लीवर Bilirubin को हमारी बॉडी से बाहर नहीं निकाल पाता है तो उसे हम कहते हैं हाइपर बिलीरुबिनेमिया, जिसके कारण हमारी बॉडी पीली होने लगती है, जिसे हम कहते हैं जॉन्डिस, या फिर इसे हम पीलिया भी कहते हैं। और जॉन्डिस एक बीमारी नहीं है, ये एक साइन है कि हमें कोई लीवर डिसीज़ हो चुकी है। और देखिए, जॉन्डिस तीन टाइप का होता है, haemolytic jaundice, obstructive jaundice and hepatocellular jaundice. इनके बारे में हम अगली वीडियो में डिटेल में बात करेंगे। अब हम एल्बुमिन के बारे में बात कर लेते हैं। देखिए, एल्बुमिन क्या होता है? एल्बुमिन जो होता है हमारे लीवर में पाए जाने वाली एक प्रोटीन होती है। यदि किसी को लंबे समय से लीवर की प्रॉब्लम होती है या लीवर की बीमारी होती है तो इसका लेवल या वैल्यू घट जाती है, कम हो जाती है। और इसके अलावा ये malnutrition, nephrotic syndrome and protein losing and enteropathy में भी इसका लेवल कम हो जाता है। इसकी नॉर्मल वैल्यू 3.5 से 5.5 ग्राम प्रति डीएल होती है। तो यहाँ पर हमारे पास एक LFT की report है, उसे भी हम देख लेते हैं। तो लीवर में तीन चीज़ें होती हैं। एक तो होता है इसमें Bilirubin, जो कि लीवर को एक्सक्रीट करना होता है, यानी कि हमारी बॉडी से बाहर निकालना होता है। दूसरा है इसमें लीवर की सेल्स, जो कि हैं S G O T and S G P T, जिन्हें कि हम AST और ALT भी कहते हैं। लीवर के enzyme A L P, alkaline phosphatase, और इसके अलावा लीवर की प्रोटीन्स जो कि हैं एल्बुमिन एंड ग्लोबुलिन। तो हमें इन सभी की वैल्यू देखनी होती है, तो इनके बारे में बात कर लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पे दिया है Bilirubin. तो इसमें तीन चीज़ें होती हैं, टोटल, डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट।
टोटल दिया है यहाँ पे 0.33 जो कि नॉर्मल है, क्योंकि एक नॉर्मल व्यक्ति में इसकी वैल्यू ज़ीरो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो से ज़ीरो पॉइंट फोर तक होती है। इसके अलावा यहाँ पे दिया है Bilirubin डायरेक्ट, तो ये हल्का सा बढ़ा हुआ है। इसके अलावा यहाँ पे है Bilirubin इनडायरेक्ट, ये बिल्कुल सही है। और यहाँ पे दिया है एस जी ओ टी या फिर AST, इसकी वैल्यू दी है यहाँ पे फिफ्टी फिफ्टी फाइव पॉइंट टू, जो कि हल्की सी बढ़ी हुई, यानी कि लीवर की सेल में कोई डैमेज हो चुका है या लीवर की सेल में कोई डिसीज़ हो चुकी है। Then ALT, तो इसकी वैल्यू भी बिल्कुल सही है। यहाँ पे है ALP यानी कि एल्कलाइन फॉस्फेटेज, तो इसकी वैल्यू काफ़ी बढ़ चुकी है, यानी कि लीवर के एंजाइम काफ़ी बढ़ चुके हैं, मीन्स लीवर में काफ़ी कोई पुरानी बीमारी हो चुकी है। प्रोटीन लीवर के लीवर के बिल्कुल सही है। तो मेनली यहाँ पे दिया हुआ है एक तो लीवर का जो एंजाइम है वो बढ़ा हुआ है और लीवर का जो सेल्स हैं वो बढ़ी हुई हैं। इसका मतलब है कि लीवर में कोई पुरानी बीमारी हो चुकी है और इसे कंफर्म करने के लिए फिर दूसरे टेस्ट कराए जाते हैं। तो इस तरह से आप जान सकते हैं कि हमारे लीवर में कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। यदि आपको ये सभी वैल्यू बिल्कुल सही देखने को मिलती है तो आपके लीवर में कोई प्रॉब्लम नहीं है। यदि आपको इनमें से कोई चेंजेस देखने को मिलते हैं तो आपको मान लेना चाहिए कि आपके लीवर में कोई प्रॉब्लम है, तो उसके लिए डॉक्टर फिर आपको दूसरे टेस्ट कराने के लिए बोलते हैं। तो इस तरह से आप ये जान सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में इतना ही था। Thank you very much.